दोस्तों, पिछले दो well foundation के वीडियोस में हम लोगों ने जाना कि किस तरीके से हम लोग well foundation का कंस्ट्रक्शन करते हैं और उसके बाद में किस तरीके से हम लोग उसकी सिंकिंग करते जाते हैं और सारी स्टेप एग्जीक्यूट करते हैं। बॉटम प्लग कंस्ट्रक्ट करने से लेके और टॉप प्लग या टॉप कैप कंस्ट्रक्ट करने तक जो पूरी प्रोसेस होती है वो हम लोगों ने जानी। उसके बाद में जब हम लोग सिंकिंग करते हैं तो उसमें आने वाले Tilt और Shift को कैसे रेक्टिफाई करना है वो भी हम लोगों ने सीखा। अगर आपने वो दोनों वीडियो नहीं देखे हैं पिछले वाले तो आप लोग जाके देख सकते हैं, लिंक ऊपर आ रहा है, आप लोग देख सकते हैं कॉर्नर पे लिंक, उस पर आप लोग क्लिक कीजिए स्टेप बाय स्टेप। अगर आपको पहला वाला वीडियो देखना है तो इस लिंक पे क्लिक कीजिए और अगर दूसरा वाला वीडियो देखना है तो इसके बाद जो लिंक आने वाला है उस पर आप लोग क्लिक कीजिए और आप लोग दोनों में से कोई भी वीडियो देख सकते हैं दोस्तों। अब दोस्तों इस वीडियो में हम लोग ये जानने वाले हैं कि जो Tilt और Shift आता है उसको हम लोग किस तरीके से रेक्टिफाई करें। तो दोस्तों वो बहुत ही इजी है। जैसा कि मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि जो Shift होता है, जो Tilt के कारण होता है, उसको हम लोग नहीं काउंट करते हैं। जो Shift इनिशियली ही हो जाता है उसको हम लोगों को काउंट करना पड़ता है। हाँ, लेकिन जब हम लोग ऊपर में कंस्ट्रक्ट करते हैं और जब हम लोग पॉइंट मिलाते हैं तो उसमें हम लोगों का Shift आता ही आता है और जो हम लोग Tilt सही करते हैं उसके साथ में वो Shift भी सही हो जाता है काफी हद तक। अब क्योंकि Shift कुछ ना कुछ तो रह ही जाता है और Tilt कुछ ना कुछ रह ही जाता है, तो उसको कैलकुलेट कैसे करें दोस्तों और ये कैसे चेक करें कि वो विद इन लिमिट है या नहीं। अगर वो विद इन लिमिट है तो फिर ठीक है, अगर विद इन लिमिट नहीं है तो हम लोगों को उसको रेक्टिफाई करके और उसको विद इन लिमिट लाना पड़ेगा। तो दोस्तों ये किस तरीके से होगा? तो दोस्तों जैसा कि आप मेरी स्क्रीन पे देख रहे हैं कि यहाँ पे एक well foundation का मैंने पिक्चर बनाया हुआ है। अब इसमें हम लोगों को Tilt का कैलकुलेशन करना है। तो अब यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, थोड़ा इसको जूम इन कर लेते हैं ताकि समझने में आसानी हो, क्योंकि आपने पूरा पिक्चर देख ही लिया है कि किस तरीके से है। अब हम इसको थोड़ा सा जूम इन कर लेते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे कि मैंने यहाँ पे जूम इन कर लिया है। तो अब हम लोगों को Tilt चेक करना है। तो well foundation की Tilt हम लोग किस तरीके से चेक करेंगे? तो दोस्तों उसके लिए हमको यूज करना पड़ेगा हमारा plumb bob, और plumb bob की हेल्प से हम लोग हमारा कितना Tilt हुआ है वेल वो फाइंड आउट कर सकते हैं। अब आप चाहे आउटर साइड में पकड़ें उसको plumb bob को, या जो हमारा well foundation का इनर फेस है उस पर अगर पकड़ेंगे तो भी हम लोग चेक कर सकते हैं। वो कैसे कि हम लोग एक plumb bob लेंगे और उसको चेक करेंगे, यहाँ पे पकड़ के हम लोग चेक करेंगे कि ये वाला कितना आ रहा है हमारा ये वाला पोर्शन, और उसको हम लोग लगभग एक मीटर पे निशान लगा लेंगे। यहाँ पे वर्टिकल हम लोग लेंगे और एक मीटर पे निशान लगा के उसको हम लोग चेक करेंगे कि ये कितना हो गया है, यहाँ पे ये कितना वैल्यू आ रहा है इस चीज का, ठीक है ना। इसको मैं थोड़ा सा बड़ा कर देता हूं ताकि आपको समझने में आसानी हो। अब जैसे कि मान लीजिए कि हमारा ये वेल का फेस है, ठीक है, और ये हमारा साउल है और हम लोगों को एक मीटर की हाइट पे इसको चेक करना है। तो एक मीटर की हाइट पे हम लोग ये चेक करेंगे कि ये वाला यहाँ से कंक्रीट के फेस से हमारा plumb bob का जो वायर है वो कितना दूरी पे है। मान लीजिए कि अभी हमारा यहाँ पे 70 mm या 80 mm हम लोग मान लेते हैं कि 80 mm का हमारे यहाँ पे वैल्यू आया। अब दोस्तों इसकी मदद से हम लोग Tilt कैसे निकालेंगे, तो दोस्तों बहुत ही इजी है। Tilt मतलब होता है एंगल, आपका कितना झुक गया है और कितना एंगल बन रहा है, ठीक है ना। और एंगल या फिर हम लोग इसको कह लीजिए कि स्लोप क्या बना है। तो दोस्तों स्लोप को हम लोग निकालते हैं वन इस टू समथिंग की टर्म में, मतलब हमको एक ऊपर, हमको एक आगे चाहिए और पीछे जो भी वैल्यू आएगी वो हम लोगों का चलेगा। अब यहाँ पे हम लोग कैसे निकालेंगे इसको वन इस टू समथिंग की टर्म में। अब देखिए यहाँ पे है हमारा एक मीटर और इधर में है 80 mm, मतलब एक मीटर में आप लोगों का 80 mm यहाँ पे ये Tilt हो गया है। तो जैसा कि हम लोग जानते ही हैं कि हम लोग जब स्लोप निकालते हैं, मतलब जो हमारा Tilt होता है वो एक तरीके से स्लोप होता है। तो स्लोप को हम लोग डिनोट करते हैं टेन थीटा से, और टेन थीटा मतलब होता है पी बाय एच, ठीक है ना। तो perpendicular, sorry perpendicular by base, तो ये हो गया हमारा परपेंडिकुलर इस केस में, और ये हो गया हमारा बेस, ठीक है। तो इसको हम लोग कैलकुलेट कैसे करेंगे, तो हमारा परपेंडिकुलर ऊपर चला जाएगा और नीचे में हम लोग इसको भी mm में कन्वर्ट कर लेंगे, तो हम लोगों को ये इजी पड़ जाएगा। अब हमको क्या करना है, हमको इस वैल्यू को निकालना है। हमको ऊपर में चाहिए वन, मतलब हम लोग one is to question mark, मतलब one divided by question mark इसको हम लोग लिख सकते हैं, ठीक है। तो हम लोगों को ऊपर में वन चाहिए, तो हम लोग उसके लिए क्या करेंगे कि हम लोग 80 को नीचे लेके जाएंगे। तो जब हम लोग 80 को नीचे लेके जाते हैं तो हम लोग यहाँ पे नीचे लिख सकते हैं और इसको हम लोग कट कर सकते हैं और यहाँ पे वन लिख सकते हैं। और दोस्तों अब हमको सोल्व करना है इस चीज को, तो इसको हम लोग सोल्व करेंगे तो वैल्यू क्या आएगी, तो दोस्तों यहाँ पे इसकी वैल्यू जो आती है वो आती है 12.5, ठीक है। तो ये एक तरीके से क्या बन गया, one is to twelve point five. अब दोस्तों इसकी लिमिट क्या होती है, तो Tilt की लिमिट होती है वन इस टू सिक्सटी, ठीक है ना। तो वन इस टू सिक्सटी की लिमिट में हमारा होना चाहिए। तो क्या ये वन इस टू सिक्सटी की लिमिट में है? तो दोस्तों ये नहीं है, ये यहाँ पे बड़ा होना चाहिए। अब अगर आप वन डिवाइडेड बाय 12.5 को अगर सोल्व करते हैं तो इसका जो आंसर आता है वो आता है ज्यादा।
किसकी तुलना में? वन इस टू सिक्सटी की तुलना में ये आता है ज़्यादा, मतलब इसकी कंपैरिजन में ये वाला जो है वो ज़्यादा आएगा। अब इसको आप लोग सोल्व करके देख लीजिए। तो हम लोग अगर वन डिवाइडेड बाय 12.5 को अगर सोल्व करते हैं तो ये आंसर आता है 0.08 दोस्तों, ठीक है। और वहीं अगर हम लोग 1 डिवाइडेड बाय 60 को सोल्व करते हैं तो ये आंसर आता है zero point zero one, zero point zero one six seven. तो दोस्तों ऑब्वियसली ये वाला छोटा है और ये वाला बड़ा है, तो हमारा अभी विद इन लिमिट नहीं आया है। इसका मतलब ये हो गया कि हम लोगों को अभी रेक्टिफाई करना पड़ेगा इस चीज को। अब इसके साथ में हम लोग शिफ्ट भी कैलकुलेट कर सकते हैं। जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया कि शिफ्ट जो है वो, अ, Tilt के जो, अ, द्वारा आई है वो हम लोग अभी रेक्टिफाई कर रहे हैं, हम लोग रेक्टिफिकेशन की प्रोसेस में हैं, तो हम लोग उसको काउंट नहीं कर सकते। हम लोगों को पहले Tilt को सही करना पड़ेगा, उसके बाद में शिफ्ट कितना आ रहा है हम उसको कैलकुलेट करेंगे, और वो विद इन 1% होना चाहिए। विद इन 1% किसके, जो हमारी टोटल डेप्थ है well foundation की, उसके वो जो डेप्थ है उसका 1% हमारा शिफ्ट होना चाहिए। तो दोस्तों अभी हम लोगों ने सीखा कि Tilt किस तरीके से हम लोग सोल्व करेंगे, तो अभी हम लोगों ने निकाला। अब यहाँ पे हम लोग देखेंगे कि शिफ्ट क्या आएगा। तो दोस्तों शिफ्ट के लिए हम लोगों को क्या करना है, अब जैसा कि मैंने आपको बताया यहाँ पे कि 1 मीटर में 80 mm हमारा शिफ्ट आया एक तरीके से। तो ये देखो ये क्या हो गया, हम लोगों ने जो 80 mm देखा वो क्या हो गया, हॉरिजॉन्टल ऑफसेट हो गया एक तरीके से well foundation का, क्योंकि वो झुका तो वो इतना इस साइड में आ गया, पहले वो यहाँ पे था लेकिन अब यहाँ पे आ गया उसका पॉइंट, तो ये इसका मतलब हुआ तो वो 80 mm हमारा शिफ्ट हो गया दोस्तों। तो ये 80 mm हम लोगों ने एक मीटर में चेक कर लिया कि एक मीटर में हमारा 80 mm का यहाँ पे शिफ्ट हो गया। तो दोस्तों ये तो बना एक मीटर में। अब मान लीजिए कि हमारा यहाँ पे सेवन मीटर का फाउंडेशन का डेप्थ है सेवन मीटर का, तो हम लोग अब शिफ्ट कैसे पता करेंगे? तो दोस्तों सिंपल है, सेवन से हमको 80 को मल्टीप्लाई करना है, तो हम लोग मल्टीप्लाई कर देते हैं सेवन इंटू एटी, तो ये होता है फाइव सिक्सटी एम एम। तो ओवरऑल हमारा फाइव सिक्सटी एम एम का यहाँ पे शिफ्ट हो जाता है। तो अब इसका हम लोग निकालेंगे कि 560 जो एम हम लोगों ने निकाला है वो 7 मीटर का कितना परसेंटेज है, ठीक है ना। तो हम लोग निकालेंगे अभी, तो हम लोग क्या करेंगे, 560 एम एम है हमारा और 7 मीटर मतलब 7000 एम एम। तो दोस्तों ये जो हमारा निकल के आएगा आंसर वो आता है एट परसेंट, एट परसेंट आ जाता है, और हम लोगों को चाहिए 1% की लिमिट में दोस्तों। तो इसका मतलब ये है कि हमारी शिफ्ट अभी सही नहीं हुई है, लेकिन अभी ये Tilt के साथ में है शिफ्ट, इसलिए हम लोग इसको रेक्टिफाई कर सकते हैं। तो हम लोग जब Tilt को रेक्टिफाई करेंगे तो शिफ्ट भी अपने आप रेक्टिफाई हो जाएगी दोस्तों। ये तो तब की बात है जब हम लोग Tilt को रेक्टिफाई कर रहे हैं, और शिफ्ट अगर हम लोगों को दूसरे तरीके से पता करना है तो वो हम लोग कैसे पता करेंगे दोस्तों। और हाँ दोस्तों एक चीज और कि हम लोग कहीं एक जगह पे साउल गिरा के या हमारा plumb bob गिरा के हम लोग चेक नहीं कर सकते दोस्तों। हम लोगों को अलग अलग जगह पे ये चेक करना पड़ेगा। वो किस लिए? क्योंकि हम लोगों को ये पता नहीं होता है कि किस तरी, किस साइड में ज्यादा झुका हुआ है। अब मान लीजिए कि हम हमारा ये well foundation है और एक साइड में झुक गया। अब हमको क्या पता होगा कि वो इस साइड में झुका है या इस साइड में झुका है या इस साइड में झुका है। मान लीजिए कि वो इस साइड में झुक गया होगा ओवरऑल, और हम लोग अगर यहाँ पे चेक कर रहे होंगे साउल तो वो गलत आएगा दोस्तों, वो सही कैलकुलेट नहीं हो पाएगा। तो हम लोगों को एक ट्रायल एंड एरर से हम लोगों को चेक करना पड़ेगा कि वाकई में किस साइड में सबसे ज्यादा Tilt आ रहा है दोस्तों। हम लोग दो जगह चेक करेंगे तो हम लोगों को समझ में आ जाएगा कि हाँ इससे कम इधर आ रहा है, तो हम लोग फिर उस साइड में चेक करना चालू करते हैं दोस्तों। ये चीज आप लोगों को ध्यान में रखनी बहुत जरूरी है, ठीक है। ये बात हो गई Tilt और Shift की। जब हमारा Tilt होता है तो हम लोग Shift भी उसके साथ में कैसे कैसे कैलकुलेट करते हैं दोस्तों। अब हम लोग बात करते हैं कि Shift हम लोग एक बार कंस्ट्रक्ट हो गया well foundation हमारी और ए, हम लोगों ने Tilt भी रेक्टिफाई कर लिया, उसके बाद में हम लोग जब Shift चेक करने जाते हैं तो वो कितनी आती है और वो कैसे चेक करना है हम लोगों को, तो वो भी चेक करना बहुत ही ईजी है, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। उसके लिए दोस्तों आपको क्या करना पड़ेगा, मान लीजिए कि यहाँ पे एक well foundation है जो आप लोगों ने कंस्ट्रक्ट कर लिया है और पूरा उसको सिंक भी कर लिया है और विद इन Tilt की लिमिट में आप लोग ले भी आए हैं, ठीक है। उसके बाद में आप लोगों को चेक करना पड़ेगा इसका Shift. तो Shift कैसे चेक करेंगे, अब मान लीजिए कि आपने सर्वेयर से पॉइंट दिलवाया, इसके लिए आपको लगेगा एक टोटल स्टेशन और एक लगेगी आपको measurement tape. दोस्तों इन दो चीजों से आप लोगों को ये चेक करना है कि हमारा पॉइंट जो है वो विद इन लिमिट है या नहीं। तो हम लोग एक मार्क क्या करेंगे, हम लोग इस सर्कल जो अभी एक हमारा फाइनल बन रहा है उसका यहाँ पे जो पॉइंट आ रहा है हमारा, जो इसका मिड पॉइंट आ रहा है एक वो लेंगे, और एक जो हमारा टोटल स्टेशन होता है उससे जो पॉइंट आ रहा है वो हम लोग लेंगे। मान लीजिए कि हमारे टोटल स्टेशन से हम लोगों ने पॉइंट लगाया और वो यहाँ पे आया दोस्तों, ठीक है। और उसके अलावा हम लोगों को अब इसका एक सेंटर पॉइंट मार्क करना है, तो वो हम लोग कैसे करेंगे, तो हम लोग किसी भी एक जगह पे टेप का मुंह पकड़ेंगे, ठीक है, और एक मुंह उस जगह पे पकड़ेंगे जहां पे 12 मीटर आ रहा हो हमारा कंप्लीट। मान लीजिए कि हमारा 12 मीटर यहाँ पे आ रहा है कंप्लीट पकड़ने पे। अब जैसे कि हम लोग यहाँ पे पकड़ेंगे टेप को इधर से लेके और यहाँ पे पकड़ेंगे तो 12 मीटर ऑब्वियसली नहीं आएगा। तो हम लोग यहाँ से चलते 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 चेक करते जाएंगे 12 मीटर कहाँ पे आ रहा है, और जहाँ पे 12 मीटर आएगा वहां पे जाके हम लोग रुक जाएंगे, ठीक है। और एक बार हम लोग इसको पकड़ के और 6 मीटर पे हम लोग मार्क एक कर लेंगे पॉइंट, ठीक है। फिर हम लोग फिर वापस से टेप पकड़ेंगे किसी एक अलग पॉइंट से, यहां से हटके और थोड़ा दूरी पे, और यहां पे पकड़ने के बाद में फिर वापस हम लोग एक और पॉइंट मार्क करेंगे 6 मीटर पे, या फिर ये जो हमारा 6 मीटर हम लोगों ने एक लाइन, या फिर इसका एक आप लोग चूना मार्किंग कर लीजिए, या फिर इसकी सीध में आप लोग कुछ भी एक हल्का सा यहाँ पे चूना मार्क करके और यहाँ पे एक चूना मार्क करके ये ये वाला जो टेप पकड़ के और फिर जो चूना मार्किंग करेंगे आप लाइन, और जो ये दोनों लाइन क्रॉस होगी वहां पे जो पॉइंट आएगा उसको आप लोग ले लेंगे। और जो हमारा पॉइंट रहेगा जो इनिशियली हमारा टोटल स्टेशन से लिया गया था, उन दोनों को हम लोग मापेंगे तो इन दोनों के बीच की जो डिस्टेंस आएगी वो कहलाएगी शिफ्ट, ठीक है ना, वो होती है शिफ्ट, ठीक है। अब इसको आप लोग दो तरीके से चेक कर सकते हैं। अब आप इसको इस तरीके से चेक कर सकते हैं कि जो Tilt की वजह से शिफ्ट आई थी और जो एक्चुअल शिफ्ट आ रही है उसमें कितना डिफरेंस है। अगर Tilt की वजह से कुछ शिफ्ट आ रही है और ऐसे चेक करने में जो शिफ्ट आ रही है, मान लीजिए कि इसमें चेक करने में हमारी 80 mm की शिफ्ट आ रही है और इसमें चेक करने में हमारी 90 mm की शिफ्ट आ रही है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि जब हम लोगों ने वेल पोजीशन पे हम लोगों ने कंस्ट्रक्ट करना चालू किया था तब ही हमारा 10 mm का एरर हो गया था दोस्तों। तो 10 mm का एरर तभी हो गया था, उसको हम लोग रेक्टिफाई नहीं कर सकते, इसलिए मैंने बोला था पिछले वीडियो में कि आप उसको रेक्टिफाई नहीं कर सकते दोस्तों। तो ये इस तरीके से हमारा शिफ्ट का और Tilt का कैलकुलेशन होता है दोस्तों, और बहुत ही ईजी है, बिल्कुल इजी इजी स्टेप्स में हो जाता है दोस्तों। इसमें कुछ भी हम लोगों को ज्यादा करने की जरूरत नहीं है, बस यहाँ पे हम लोगों को छोटी सी मैथ्स लगानी है और हम लोगों को ये कैलकुलेट कर लेना है दोस्तों। तो बहुत ही सिंपल था दोस्तों। उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को अब ये समझ में आ गया होगा। समझ में आया हो तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें दोस्तों, और अपने उन दोस्तों के साथ में शेयर करें जो वाकई में इस चीज को सीखना चाहते हैं दोस्तों। और अगर आप हम लोगों को सपोर्ट करना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और सब्सक्राइब करने के साथ साथ में इस चैनल को ज्वाइन भी कीजिए, ताकि आप लोग कोई भी एक प्लान लेके और हम लोगों को कुछ पैसा डोनेट कर सकते हैं। और अगर आप लोग नहीं भी करना चाहें तो भी आप लोगों का स्वागत है दोस्तों, आपको फ्री में यहाँ पे सीखना मिल रहा है बहुत कुछ। तो दोस्तों अगले वीडियो में फिर मिलेंगे कुछ नया लेके और कुछ इंटरेस्टिंग लेके। तब तक के लिए नमस्कार।